छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस और भायखला स्टेशनों के बीच कर्नाक ब्रिज को डिसमेंटल करने हेतु मुंबई मंडल मध्य रेल 19 और 20 नवंबर को 27 घंटे का मेगा ब्लॉक संचालित करेगा। यह मेगा ब्लॉक मेन लाइन पर 17 घंटे, हार्बर लाइन पर 21 घंटे और mail express coaching depot yard line पर 27 घंटे का होगा। ऐसी जानकारी सेंट्रल रेल के चीफ पीआरओ शिवाजी सुतार द्वारा दी गई है। मेन लाइन पर 17 घंटे का यह ब्लॉक सीएसएमटी और भायखला के बीच संचालित होगा। 17 घंटे का ब्लॉक 19 नवंबर को रात 11 बजे शुरू होगा और 20 नवंबर को शाम 4 बजे खत्म होगा। इसी तरह हार्बर लाइन पर सीएसएमटी और वडाला के बीच 21 घंटे का ब्लॉक रहेगा। 21 घंटे का यह ब्लॉक 19 नवंबर को रात 11 बजे शुरू होगा और 20 नवंबर को रात 8 बजे खत्म होगा। यानी ब्लॉक शुरू होने के बाद क्रमशः 17 और 21 घंटे के बाद मेन लाइन और हार्बर लाइन पर ट्रेनों की पूरी आवाजाही सुचारू हो जाएगी।
छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस और भायखला स्टेशनों के बीच कर्नाक ब्रिज को डिसमेंटल करने हेतु मुंबई मंडल मध्य रेल 19 और 20 नवंबर को 27 घंटे का मेगा ब्लॉक संचालित करेगा। यह मेगा ब्लॉक मेन लाइन पर 17 घंटे, हार्बर लाइन पर 21 घंटे और मेल एक्सप्रेस कोचिंग डिपो की यार्ड लाइन पर 27 घंटे का होगा। मेन लाइन पर 17 घंटे का यह ब्लॉक छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस और भायखला स्टेशनों के बीच संचालित होगा। 17 घंटे का ब्लॉक 19 नवंबर को रात 11 बजे शुरू होगा और 20 नवंबर को शाम 4 बजे खत्म होगा। इसी तरह हार्बर लाइन पर सीएसएमटी और वडाला स्टेशनों के बीच 21 घंटे का ब्लॉक रहेगा। 21 घंटे का यह ब्लॉक 19 नवंबर को रात 11 बजे शुरू होगा और 20 नवंबर को रात 8 बजे खत्म होगा। यानी ब्लॉक शुरू होने के बाद क्रमशः 17 और 21 घंटे के बाद मेन लाइन और हार्बर लाइन पर ट्रेनों की पूरी आवाजाही सुचारू हो जाएगी। साथ ही मेल एक्सप्रेस यार्ड लाइन का ब्लॉक 27 घंटे के बाद यानी 21 नवंबर को सुबह 2 बजे खत्म होगा।
साथ ही मेल एक्सप्रेस यार्ड लाइन का ब्लॉक 27 घंटे के बाद यानी 21 नवंबर को सुबह दो बजे खत्म होगा। यात्रियों की सुविधा के लिए मेन लाइन पर भायखला, परेल, कुर्ला, दादर और ठाणे, कल्याण और करजत कसारा स्टेशनों के बीच लोकल ट्रेनें चलाई जाएंगी। nagpur से INBCN NEWS के लिए क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।